राजेश जी, पहले तो मैं वो शेर आपको, चूँकि आप साहित्य के बिल्कुल विकिपीडिया हैं, पहले तो वो पूरा शेर और फिर क्या मानते हैं राजनीति के संदर्भ में आप यूपीए बनाम एनडीए में कौन भारी?
देखिए वो शेर सचमुच में इस वक्त मुझे भी थोड़ा सा विस्मृत हो रहा है।
हम्म।
लेकिन धन्यवाद संजय जी कि आपने जी।
मुझे लगता है वो कुछ ऐसा है, वो कुछ वो कुछ ऐसा है, गरीब की थाली में पुलाव है, जरा पता करो क्या चुनाव है, कुछ इस किस्म का शेर है।
कुछ ऐसा ही है। मैं, मैंने कहा कि लेकिन वो चूँकि जब तक शेर की एक खास बात है कि जब तक उसमें रिदम काफिया वगैरह वगैरह सब ठीक ठाक ना हो तो सुनने में भी उसका आनंद नहीं आता। लेकिन मुझे एक बात जरूर याद है कि आपको छियानवे से अट्ठानवे का दौर अगर याद हो तो बनारस जो है एक ऐसा शहर है जो होली के समय पे बड़े ही मौलिक किस्म की पोइट्री निकालता है और उसमें अश्लीलता की सीमा तक जाता है। तो जब छियानवे में, सत्तानवे में, अट्ठानवे में, निन्यानवे में, अट्ठानवे में तो नहीं हुआ था, निन्यानवे में चुनाव हुआ था, तो एक बड़ी बनारस के किसी मौलिक कवि ने चाहे चाहे जब ही चुनाव और फिर आगे बड़ा अश्लील सी टिप्पणी थी, तो मैंने उस चुनाव से जनता आजिज आ चुकी थी। तो जैसा कि अभी दिनेश जी ने बहुत अच्छे लफ्जों में ये सार, सारी बात समझाई कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी को इस बात का हुनर हासिल है, महारत हासिल है कि वो जब कोई मुद्दा ना हो या उसकी झोली खाली हो, क्योंकि पाँच साल के बाद जब भी कोई पार्टी चुनाव में मैदान में जाती है, मतदाताओं के सामने जाती है, तो उसके पास पीछे क्या होता है, पाँच वर्षों का उसका एक अपना एक खाता होता है कि उसने पाँच वर्षों की उपलब्धियों का पिटारा उसका भरा हुआ है, क्या उसने किया है, क्या नहीं किया है। तो यहाँ मैं अगर पाता हूँ कि जब अगर पार्टी के पास कोई अपनी उपलब्धियाँ पाँच वर्षों की नहीं है, खासतौर पे ढाई साल तो वो कोरोना के निकल गए, और अब जो दो साल, जो बाद के दो साल होते हैं, उनमें आप ये मान के चलिए कि कोई बहुत काम होने वाला है नहीं। तो एक तरह से आप दस वर्षों का कार्यकाल आप आठ वर्षों में समेट सकते हैं कि ये आठ वर्षों में उन्हें जितना करना था सब कर लिया। अब जब ऐसा लगता है कि मुद्दे नहीं बचे हैं, तो जैसा कि दिनेश जी ने कहा कि ये जो मुद्दे हैं फिर उनको बनाने में महारत हासिल है। वो टी शर्ट का को भी मुद्दा बना सकते हैं, वो किसी भी चीज को मुद्दा बना सकते हैं। लेकिन मैं बहुत गंभीरता से अब ये कह रहा हूँ कि देखिए, जो जिस मर्क्यूरियस छवि की बात कर रहे हैं दिनेश जी, या मैं कहूँ कि करिश्माई छवि की बात हो रही है, तो जनता से बड़ा करिश्मेटिक कोई नहीं होता। 1977 के चुनाव में प्रबल जनता की आकांक्षा थी। कोई करिश्मा वाला नेता उस समय नहीं था कि प्रधानमंत्री कौन होगा। मोरारजी देसाई के बारे में तो किसी ने भी नहीं सोचा था। लेकिन तब यह था कि आम मतदाता लोग अपने मुद्दों को लेकर पाते थे कि वो कहीं ना कहीं ठगे गए हैं। और इसलिए उन्होंने जब वो एक कृत्रिम गठबंधन जो हुआ था जनता पार्टी के रूप में आर्टिफिशियल तो उस नकली शादी जो हुई थी, बेमेल गठबंधन जो हुआ था, उसको तक उन्होंने स्वीकार कर लिया। क्यों? क्योंकि वो हटाना चाहते थे उस समय की तत्कालीन लीडर को, जिसके बारे में कहा जाता है कि भारत के बाद की सब सर्वाधिक चमकीली और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सशक्त छवि वाली महिला थी। तो कहने का अर्थ है कि जनता पार्टी जब टूटी तो किसी को लगा नहीं कि ये कैसे हो गया। और उसके बाद जनता दल जब हुआ तो जनता दल वाला एपिसोड आप सब लोगों को याद होगा। उस समय भी कोई करिश्माई व्यक्तित्व सामने नहीं था कि कोई कर, देवीलाल तक को नेता आपको याद होगा देवीलाल जी को नेता चुन लिया गया था। तो देवीलाल जी कोई करिश्माई व्यक्तित्व तो नहीं थे, लेकिन लोगों ने यह तय कर लिया था कि अब हमें इनको नहीं चाहिए। तो जब स्थितियाँ ऐसी बन जाती हैं कि लोग ये पाते हैं कि जिनके हाथों में उन्होंने सत्ता सौंपी है, अपने मत का अधिकार देकर के उनको सत्ता पे बिठाया है, अगर उन्होंने उनकी अपेक्षाओं, आकांक्षाओं और उनकी उम्मीदों पर वो खरे नहीं उतरे हैं, तब फिर वो जो है लोग ये अपने हाथ में चाबुक ले लेते और ये भारतीय लोकतंत्र की विशेषता है। आप ये कह सकते हैं कि लगातार 2014 के बाद से भारतीय जनता पार्टी एक तरफा जीत हासिल कर रही है या बड़ी, लेकिन हम देखें तो वो ऐसा नहीं है, उनकी थाली में भी छेद हैं। सब कुछ आ, हम ये मान के नहीं चल सकते। कई राज्य उन्होंने खोए हैं, गंवाए हैं। बंगाल का चुनाव देखिए किस तरीके से लड़ा गया, तो बंगाल का चुनाव तो सामने है हमारे।
दिल्ली का चुनाव भी, दिल्ली में अमित शाह जी ने इतनी गरीब पंजाब
महाराष्ट्र दिल्ली का, दिल्ली में तो एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार उन्होंने दिल्ली में पटकनी खाई है।
हाँ।
और दिल्ली में तो पटकनी तब खाई है जब 2014 के समय क्या सर्वशक्तिमान प्रधानमंत्री के रूप में जब उभरे थे नरेंद्र मोदी जी, तो उसके कुछ महीने में, मेरे ख्याल है छह या सात महीने के बाद ही आम आदमी पार्टी ने उनको निपटा दिया था। और एक, मैंने कहा ना कि तीन बार उनको निपटाया। तो इसका अर्थ मध्य प्रदेश में जब यूपीए तो नहीं, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी थे, तो मध्य प्रदेश में सरकार गई, राजस्थान में सरकार गई, छत्तीसगढ़ में सरकार गई। मध्य प्रदेश में ठीक है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कुछ खेल किया, तो कई स्थानों पर जो उन्होंने, जिसको मैं कहता हूं कि उधार का सिंदूर लेने की आदत है, भाई भारतीय जनता पार्टी के पास अपने मुद्दे हैं क्या?
अपने नेता हैं क्या? जनाधार है क्या? तो अगर ऐसा नहीं है तो इसका मतलब फिर वो कांग्रेस ही तो चुन, इस देश पर रूल कौन कर रहा है? कांग्रेस से आए हुए भारतीय जनता पार्टी के लोग, मूल चरित्र गायब हो गया, मूल प्रवृत्ति के नेता गायब हो गए, जो सिद्धांतों की और शुचिता की बात करते थे वो नेता गायब हो गए। तो अब जो पार्टी सत्ता में है, मुझे लगता है कि आने वाले दो साल उसके लिए बहुत मुश्किलों भरे हैं, क्योंकि लोगों ने ये महसूस कर लिया है कि ये डिलीवर नहीं कर पाते हैं, कर जो वादा करते हैं पूरा नहीं कर पाते। आप देखिए आठ वर्षों में महँगाई का स्तर क्या है, आप देखिए कि आठ वर्षों में जो लोगों की सुख सुविधाओं का स्तर क्या है, बेरोजगारी की का स्तर क्या है, निर्यात का स्तर क्या है, विदेश नीति कहाँ गई। अब हाँ,
लेकिन राजेश जी लोग कहते हैं राजेश जी लोग कहते हैं कि कुछ भी हो जाए मूल्य तो टाइट हो गए।
देखिए मुझे बड़ा अजीब सा लगता है संजय जी कि ये ये भाषा बहुत कॉमन हो गई है, लेकिन इस देश का संविधान उनको मताधिकार देता है।
ये भाषा बड़ी कॉमन बोली जाती है।
अब अगर ये बात उनको करनी है तो उनको उन्नीस सौ सैंतालीस में कर देना थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में धार्मिक आधार पर एक देश का जन्म हुआ था, जो आज भी धर्म के आधार पर पैदा होने का अभिशाप भोग रहा है। तो आप अगर याद रखिए कि अगर वो पाकिस्तान में चले जाते तो उस वक्त एक अवसर हो सकता था, लेकिन आज भारत के संविधान ने जिस उनको अधिकार प्रदान किया है, वो इस देश के नागरिक हैं, जिम्मेदार नागरिक हैं, और वो किसी को सबक सिखाने का, इसका अर्थ ये है कि कल के रोज कोई पार्टी आएगी तो किसी धर्म के लोगों को सबक सिखाने की, टाइट करने की बात करेगी, कोई तीसरी धर्म की पार्टी आएगी तो वो दूसरे धर्म को सबक सिखाने की बात करेगी। तो अब ये लोकतंत्र हमारा जो सामूहिक नेतृत्व से चलता है, अब हम सबक सिखाने के आधार पर चलते हैं। तो ये एक बहुत ही विद्रूप सी स्थिति है, खराब स्थिति है। मुझे लगता है इस चीज से हमारे लोकतंत्र को बड़ी जल्दी निपटना पड़ेगा और हम सब लोगों के सामने निश्चित रूप से एक चुनौती है, इसको हमें स्वीकार करना पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक।